हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले बहुत सारे स्टॉक्स को, तो चलिए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो सबसे पहले हम लोगों की शुरुआत होने वाली अमेरिकन बाजार के साथ, क्योंकि आप सब लोगों को पता है जो जो बाइडन का जो स्पीच है वो अभी भी हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रहा है। सो फिलहाल मार्केट आप देख सकते हो 200 पॉइंट्स यहाँ पे जंप दिखा रहा है अमेरिकन बाजार की बात करें। एंड अमेरिकन बाजार का पॉजिटिव होना भी हमारे मार्केट के लिए एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, खास करके जब हमारा सेंसेक्स ऑलमोस्ट 50,000 को ही टच करने वाला है। सो उसके लिए अमेरिकन बाजार का हेल्दी रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड फिलहाल जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक तो ये हेल्दी हम लोगों को देखने को मिल रहा है। सो चलिए अमेरिकन बाजार की पॉजिटिविटी के बाद अभी हम लोग आना चाहेंगे Federal bank के ऊपर। अभी Federal bank क्यों? क्योंकि इसके क्वार्टर थ्री के नंबर सामने आ चुके हैं। सो कंपनी के नंबर्स अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस हम लोग को थोड़ा सा ठीक परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। कंपनी के एनपीएस की बात करें तो अच्छा खासा ज़रूर गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो कंपनी ने ओवरऑल अगर हम लोग बात करें तो ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस यहाँ पे दे दिया है। सो छोटी बैंक्स के हिसाब से मैं जैसे आप लोगों को कहता हूँ, बिल्कुल यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। बट मैं आपको एक और एक पॉइंट बताना चाहूँगा जो मैंने खुद एनालिसिस किया कि कंपनी की quarter one and quarter two के मतलब जो पुराने नंबर्स थे ना कंपनी के, वो मुझे क्वार्टर थ्री के नंबर्स के हिसाब से थोड़े और बेटर लगे थे। सो इस वक्त मेरे हिसाब से अगर मैं बात करूँ, देखिए इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी खराब हो गई करके, बट जो नंबर्स इसने पहले दिखाए थे वो मुझे ज़्यादा अच्छे लगे थे रेदर देन इस वाले नंबर के हिसाब से। बट कोई बात नहीं, अगर आपके पास ये स्टॉक रहेगा, नेट इंटरेस्ट इनकम से लेके एनपीएस को पकड़ के अगर आप लोग देखें तो कंपनी ने अच्छा ही परफॉर्मेंस ज़रूर दिया है। तो चलिए दोस्तों, अगर हम लोग आ जाते हैं थोड़े से नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर तो बात कर लेंगे HDFC AMC की। सो HDFC AMC का क्वार्टर थ्री का नंबर कैसा रहा, तो वापस कहना चाहूँगा कि नंबर्स अच्छे हैं, बट मैं हमेशा अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूँ, मुझे क्या लगता है। सो मेरे जो एक्सपेक्टेशन है ना इस कंपनी से बहुत ज़्यादा है, मैं बहुत ज़्यादा उम्मीदें रखता हूँ। सो उस हिसाब से नंबर मुझे देखने को नहीं मिले। मतलब सर नंबर खराब हो गए, बिल्कुल भी नहीं, किसने बोला? ये देखिए एस्टिमेट्स की बात करें, एस्टिमेट ईपीएस की बात करें, बीटन बाय 10.25% के परसेंट की हम लोग अगर बात करें, अगर आपको प्रॉफिट देखना है तो आप देख सकते हैं क्वार्टर एनपीएटी पाँच परसेंट का जंप यहाँ पे दिखा रहा है, राइट। तो कंपनी के नंबर खराब नहीं, 369 करोड़ तक प्रॉफिट पैट हम लोग को देखने को मिल रहा है। बट जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि मेरा जो एक्सपेक्टेशन है इस कंपनी से बहुत ज़्यादा है, वो कि फुलफिल फिलहाल तो मुझे होते हुए देखने को नहीं मिल रहा है। इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी खराब है, वापस कहना चाहूँगा लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया स्टॉक है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो IRFC का IPO आज हम लोग यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, पूरी तरीके से हम लोग को ओवर सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिल रहा है। 3.42 टाइम्स आप लोग बोल सकते हैं। क्यूआईबी का भी पोर्शन लगभग 4 टाइम्स हम लोग को भरते हुए देखने को मिल चुका है। सो IRFC की बात करें, ग्रे मार्केट प्रीमियम इतना कुछ खास यहाँ पे है नहीं, एंड इसी के चलते आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि ये सब्सक्रिप्शन और भी ज़बरदस्त हो सकता था, बट हम लोग कह सकते मतलब प्राइस बैंड के हिसाब से देख के सो ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत ही निग्लिजिबल है, हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं। सो देख लेते हैं कि यहाँ पे जो आईपीओ लिस्ट होने वाला है वो कौन से प्राइस के ऊपर लिस्ट हो, मतलब हो जाएगा। सो, उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की, so state bank of India बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस दे रहा है। 300 के ऊपर अभी हम लोग को क्लोजिंग यहाँ पे देखने को मिल रही है, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। वापस कहना चाहूँगा अगर आप SBI में निवेश करोगे तो आप लोगों ने इसका पास्ट परफॉर्मेंस भी ज़रूर देख लेना चाहिए, राइट। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है बहुत सारे लोग अभी तक इसके कॉस्ट तक भी रिकवर नहीं कर पा रहे। तो ये कहना चाहूँगा ये सारे डिसीजन आप लोगों ने सोच के लेने चाहिए। SBI एक ऐसा स्टॉक है जो कि ट्रेडिंग के लिए आप लोग कभी इस्तेमाल कर सकते हो, लंबी अवधि के इन्वेस्टमेंट के लिए प्राइवेट बैंक ही मुझे ऐसा लगता है एक सेफ ऑप्शन रहता है। सो स्टेट बैंक की अगर हम लोग बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप लोगों को यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि आरबीआई के हिसाब से आप लोग देख सकते हैं सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक के लिस्ट में तीन स्टॉक्स के नाम है, उसमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, दूसरी ICICI bank and HDFC bank है। सो हम लोग कह सकते हैं ये एक इंपॉर्टेंट बात हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें GMM Pfaudler, आप सभी लोगों को पता है OFS के कारण ये कंपनी हम लोग को बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव रिएक्ट होती हुई देखने को मिली थी। वापस कहना चाहूँगा OFS लाना कोई पाप बात नहीं है, बट इसके ऊपर इनसाइडर ट्रेडिंग आप सभी लोगों को पता है सेबी की इन्वेस्टिगेशन चल रही है एंड इसी के चलते नाराजगी देखने को मिल चुकी है। सो GMM Pfaudler के क्वार्टर थ्री के नंबर्स कैसे रहे? सो GMM Pfaudler ने क्वार्टर थ्री के नंबर्स अच्छे ही दिखाए, बट जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि जो सिचुएशन ये स्टॉक में देखने को मिल रही है, मतलब एक कंसोलिडेशन फेज में, वो तोड़ने के लिए इनके नंबर्स बहुत ही ज़बरदस्त होने चाहिए, जो कि लास्ट टाइम पे देखने को मिले थे। उस टाइप के नंबर्स इस वक्त फिलहाल उस रेंज में देखने को नहीं मिल रहे। अभी भी नंबर्स की बात करूँ तो पॉजिटिव ही देखने को मिले, आपको मैं दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो GMM Pfaudler के क्वार्टर थ्री के नंबर्स प्रॉफिट 10% से जंप जरूर करते हुए देखने को मिला है। बट जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि कंपनी को अगर वो बैरियर तोड़ना है, जैसे कि एक मंथ का चार्ट पैटर्न आप देख सकते हो एक ही कंसोलिडेशन फेज में, इस बैरियर को अगर तोड़ना है तो बहुत ही मतलब शानदार रिजल्ट के एक्सपेक्टेशन है। इस वक्त के नंबर्स अच्छे ही रहे, बट और भी यहाँ पे उम्मीद ज़्यादा रखना चाहते थे। सो कंपनी ने अभी भी नंबर्स अच्छे प्रेजेंट करके एक बात ज़रूर जताई है कि कंपनी अभी भी अच्छा ही परफॉर्मेंस कर रही है। ग्लास लिंक इक्विपमेंट का अगर आप सेगमेंट वाइज रेवेन्यू भी देखोगे तो वो भी अच्छा खासा ही देखने को मिल रहा है। इंजीनियरिंग का भी रेवेन्यू बहुत ही अच्छी तरीके से quarter on quarter and year on year basis भी हम लोग को अच्छा ही परफॉर्म करते हुए देखने को मिल रहा है। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा ही है, बट जो OFS के चलते हम लोग को ये अनसर्टेनिटी देखने को मिल रही है वो शायद से कंपनी को और भी आने वाले समय में तकलीफ यहाँ पे ज़रूर दे सकती है। सो then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ALOK Industry, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर वाला स्टॉक जो कि पहले पॉपुलर होना चाहिए था, जबकि एक से दो रुपये पे चलता था तभी मैं आपको बताता था, क्योंकि तभी कॉर्पोरेट एक्शन था। सो अभी अगर आप लोग ALOK Industry में निवेश करने जा रहे हो तो बहुत ही मतलब हम लोग कह सकते हैं तुक्का साबित हो सकता है, राइट। बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा किसी को भी नहीं पता है। एक तुक्का अगर आप लगाना चाहते हो तो यहाँ पे जा सकते हो, क्योंकि जो कॉर्पोरेट एक्शन है वो ऑलरेडी यहाँ पे खत्म हो चुकी है। सो ये कहना चाहूँगा ALOK Industry में अगर आप जाना भी चाहते हो तो बहुत बड़ा अमाउंट मतलब फंसा के मत रख लेना, छोटा मोटा अमाउंट आप चाहो तो लगा सकते हो। इससे भी बेटर ऑप्शन आप लोगों को बाजार में अवेलेबल हो जाएंगे। Then अगर हम लोग बात करें RCOM में, वापस कहना चाहूँगा दोस्तों ऐसे स्टॉक में निवेश नहीं करना चाहिए। ऑलरेडी कंपनी मतलब खत्म ही है, कुछ है ही नहीं। एक ज़माने में 700-800 पे चलने वाला स्टॉक एक रुपये पे मिल रहा है। सो ज़रूर इसके ऊपर आप लोगों ने नहीं जाना चाहिए। इसमें भी अनसर्टेनिटी हम लोग को देखने को मिल रही है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है जो तीन दिग्गज बैंक से उन्होंने जो डिफॉल्ट हुआ था, जो अनिल अंबानी की कंपनी ने किया था, जिसमें RCOM का भी नाम है, उसमें उन्होंने एंट्री में बीच में लिखा था कि वो फ्रॉडुलेंट है करके, राइट। तो बाद में वो कोर्ट से रिलेटेड इश्यूज हुआ था, उन्होंने उसको विड्रॉ करने के लिए, मतलब ओवरऑल एक ही कहना चाहूँगा कि ऐसे स्टॉक में आप लोगों ने नहीं पड़ना चाहिए, राइट। जो स्टॉक्स यहाँ पे कुछ आ, होप दिखा सकते हैं वो मैं आपको ज़रूर कभी ना कभी बता देता हूँ। तो ऐसे स्टॉक से दूर ही रहने में ही भलाई है। Then T C S, T C S नहीं, टाटा कम्युनिकेशन की अगर हम लोग बात करें, टाटा ग्रुप का ये स्टॉक यहाँ पे हम लोग को OFS आते हुए देखने को मिलने वाला है एंड इसी के चलते अच्छे नंबर्स का भी कोई फायदा नहीं, सीधा साढ़े छः परसेंट की गिरावट। बट ये स्मार्ट लोगों के लिए एक अच्छा इशारा भी साबित हो सकता है। बट मैं वापस कहना चाहूँगा, ये स्टॉक की वॉलेटिलिटी देख के ही आप लोगों ने डिसीजन लेना चाहिए, सिर्फ ये नहीं सोचना चाहिए कि हम लोग को अच्छे रिटर्न्स मिल जाएगी। आप देख सकते हो स्टॉक में जब भी गिरावट आती है बहुत बड़ी गिरावट हम लोग को देखने को मिल जाती है। सो सरकार यहाँ पे अपना पूरा ट्वेंटी सिक्स परसेंट से ज़्यादा का हिस्सा बेचने की बात करें, प्रमोटर जो कि हम लोग को देखने को मिल चुके हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, अमाउंट कितना रहेगा ये अभी तक फिलहाल यहाँ पे नहीं पता है, तो शायद से अभी तक न्यूज़ आई कि नहीं, हम लोग यहाँ पे नीचे देख लेते हैं एक बार। तो फिलहाल तो ऐसी कोई भी न्यूज़ यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही। आठ हज़ार करोड़ सरकार का जुटाने का यहाँ पे प्लान है, इसी के चलते ये स्टॉक हम लोग को गिरते हुए देखने को मिल चुका है। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इंडिगो पेंट, आप सभी लोगों को पता है मैं इससे पहले भी एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ। आज के दिन की बात करें तो वन पॉइंट नाइन टाइम्स ऑलरेडी ये सब्सक्राइब हो चुका है, ओवर सब्सक्रिप्शन आप बोल सकते हो। जो हाई नेटवर्थ इन्वेस्टर रहते हैं एच एन आई, उनका भी पोर्शन हम लोग को फुल्ली ब्लॉक होते हुए देखने को मिल चुका है। सो मैं इससे पहले भी आपको बता चुका हूँ कि जितने भी आईपीओ अभी तक के जो चल रहे हैं, अभी तक मतलब और एक आईपीओ आने वाला है, उसमें से ये एक पॉपुलर आईपीओ देखने को मिल रहा है। हाँ जरूर अब डिबेटेबल है कि वैल्यूएशन इसका हाई लेवल पे है, बट ये विन विन सिचुएशन दोनों साइड से दिखा रहा है। मतलब, अ, लिस्टिंग गेन की भी बात करें तो अच्छा खासा फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का प्रीमियम देखने को मिल रहा है, जो कि सिक्सटी सेवेंटी, अ, फ्लक्चुएट होता रहता है, वो एक एडवांटेज वाली बात ज़रूर है आप लोगों के लिए। एंड उसी के साथ साथ अगर आप लोग लिस्टिंग गेन के लिए जाते हो एंड फॉर एग्जांपल अगर वो नहीं भी मिला तो शायद से आप लोग अगर लंबी अवधि के लिए भी जाते हो तो आपको ये कंपनी अच्छा खासा रिटर्न दे सकती है। बट मैंने एक वार्निंग भी आप लोगों को दी थी, किससे रिलेटेड, कि ये लिस्ट बजट के नेक्स्ट दिन होने वाला है। सो बजट में अगर कुछ उन्नीस बीस हो गया तो ज़रूर ये इंपैक्ट कर सकता है, दोनों में से कर सकता है, पॉजिटिव भी कर सकता है, नेगेटिव भी कर सकता है। बट इतने हायर लेवल पे बजट आना मतलब आप सभी लोगों को पता है कि उम्मीद हमेशा ज़्यादा रखी जाती है, तो नेगेटिव रिएक्शन भी आ सकते हैं। इसका अर्थ ये नहीं कि पूरा का पूरा ये जीरो हो जाएगा, बट ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत ही अच्छी तरीके से हैम्पर्ड अगर हो सकता है बजट में, अगर कोई भी चीज़ हम लोग को एडवर्सली इंपैक्ट होती हुई देखने को मिली तो। सो ये तो हम लोग कह सकते हैं, अ, इंडिगो के पेंट से रिलेटेड, आईपीओ से रिलेटेड। Then अगर हम लोग बात करें एच एफ एफ सी मतलब होम फर्स्ट फाइनेंस के आईपीओ, तो इससे रिलेटेड भी आप देख सकते हैं, ये मेरा ही वीडियो डिटेल वीडियो में बना चुका हूँ। सो लिंक ऊपर आई बटन पे मिल जाएगी, मैं दोनों आईपीओ की लिंक दे दूंगा, सो उसको जाके चेकआउट कर लेना। तो सारे आप लोगों को जो मतलब पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट्स है वो दोनों के दोनों यहाँ पे समझ में आ जाएंगे। लिस्टिंग गेन भी कितना मिलेगा वो भी मैंने इस वीडियो में कवर किया है, तो ज़रूर वहाँ पे देख सकते हो। Then अगर हम लोग बात करें Trident कंपनी की, तो सर Trident कंपनी फिलहाल टू परसेंट हम लोग को डाउन देखने को मिल रही है। सो अभी क्या करें, तो अगेन कहना चाहूँगा अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आप ज़रूर इसमें होल्ड करके यहाँ पे चल सकते हो। मैं बार बार वीडियो इसके रिलेटेड बनाते रहता हूँ, Trident हो, ऊर्जा ग्लोबल हो, अगर आप, अ, रिस्क टेकर नहीं हो, रिस्क अवर्स हो, तो सी प्लस पी का फॉर्मूला आप लोग चाहो तो यूज़ कर सकते हो। बट Trident के जो नंबर्स थे 200% हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया था प्रॉफिट, वो भी एक्सेप्शनल आइटम को कट करके, इनकम को कट करके, तो ज़रूर आप लोगों को लॉन्ग टर्म में इसका फ़ायदा मिल सकता है। तो आप लोगों ने होल्ड करना चाहिए, इतना ही मैं बता सकता हूँ। सर IRCTC में जंप कभी आएगी? सो दोस्तों वापस कहना चाहूँगा, यहाँ पे रेलवे से रिलेटेड बजट में यहाँ पे क्या बातें होने वाली है, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले IRCTC के लिए। फिलहाल अगर हम लोग बात करें आज के दिन की न्यूज़ की, तो उनका जो ई कैटरिंग वाला जो आज के दिन की मतलब अभी अभी आया था, जो ई कैटरिंग वाला जो बिजनेस है वो रिज्यूम होने जा रहा है फ्रॉम फेब्रुआरी। सो एक हमने कह सकते हैं कि IRCTC आने वाले समय में इस न्यूज़ का उसको जरूर फायदा यहाँ पे हो सकता है। डेट फ्री स्टॉक है, अगर आपने हायर लेवल पे खरीदा है लॉस में बेचना नहीं चाहिए, इतना मैं आपको बता सकता हूँ। Then YES BANK की अगर हम लोग बात करें तो 1.40% फिलहाल तो डाउन नजर आ रहा है, बट अभी तक के जितने भी एक्टिविटीज़ थे YES BANK से रिलेटेड पॉजिटिव है। आने वाले समय में ये कंपनी नंबर्स कैसे पेश करेगी वो देखना है। बट फिलहाल आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं YES BANK की जो न्यू इनिशिएटिव्स उन्होंने यहाँ पे लिया है एमएसएमई के लिए, वो आप लोगों को देखने को मिल रहा है। यहाँ पे 5 करोड़ तक के लोन यहाँ पे उनको मिलने वाले हैं एंड वो भी विदाउट कोलेट्रल। सो इन्होंने आप सभी लोगों को बताया एंड ये किसके लिए, फॉर स्टार्टअप्स के लिए, ये भी आपको पता होना चाहिए। सो, अ, जो YES BANK के सीईओ है उन्होंने ये पहले भी बताया था कि हम लोग एमएसएमई रिटेल सेक्टर की ओर ज़्यादा फोकस रख रहे हैं, तो शायद से ये बातें हम लोग को सच होती हुई भी देखने को मिल रही है। रिजल्ट में और भी क्लियरिटी हम लोग को देखने को मिल जाएगी। Then अगर हम लोग बात करें एस्ट्राजेन, यस बहुत सारे लोगों को यहाँ पे एस्ट्राजेन में हायर लेवल पे उन्होंने बाइंग करके रखी हुई है। सो अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपका नजरिया लॉन्ग टर्म का है तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों ने कोई फिक्र करने की ज़रूरत है। लॉन्ग टर्म सिर्फ बोलने के लिए नहीं, बहुत सारे लोग सिर्फ बोलते हैं कि मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूँ, एक हफ्ता नहीं हुआ है तो गिरावट में उनको डर लगना शुरू हो जाता है। अगर मैं यहाँ पे बात दिखा दूँ तो आप देख सकते हो लंबी अवधि के लिए ये स्टॉक हमेशा हायर लेवल पे देखने को मिलता है। इसके पहले भी ये स्टॉक बीच में आप देख सकते हो 2010 में लगभग 40 से 50% crash हुआ था। मतलब अभी के लेवल्स की अगर मैं बात करूँ तो 2000 रुपये तक इतना डाउन आया था। सो जिन लोगों ने डर के मारे बेच दिया वो आज बहुत ही बुरी तरीके से लॉस में यहाँ पे है। बट यही कहना चाहूँगा दोस्तों कि ये लॉन्ग टर्म वाला स्टॉक है, डेफ भी अगर आप देखोगे कुछ है नहीं इसके ऊपर ज़्यादा, तो यही कहना चाहूँगा तो लंबी अवधि के लिए आप लोगों ने इसको होल्ड करके चलना चाहिए। बट जैसे मैं कहता हूँ बहुत सारे लोग लंबी अवधि के लिए बोलते हैं बट ट्रेडिंग के पर्पज से उनका माइंड यहाँ पे चलता है। सो जितना लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड करोगे उतना ही आप लोगों को फायदा यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि कंपनी खराब नहीं है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी अपडेट्स थे मैंने यहाँ पे बता दिए। सो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। बट अगेन कहना चाहूँगा ये सारी बातें मैंने एजुकेशनल पर्पज से बोली है, तो कोई भी डिसीजन लेने से पहले फाइनेंशियल एडवाइजर के साथ एक बार कंसल्ट कर लेना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।